कोई एक देवता को मानेगा उसका मंदिर बनवाएगा तो दूसरा कोई IIT रिटर्न भी आएगा और वो कहेगा नोट पर इनकी तस्वीर लगा दो वो इकोनॉमिस दर जाएगा तयार हो चुके हैं लोग पढ़े लिखे लोग और उनको ये लग रहा है उनके प्रवक्ताओं को लग रहा है कि हम तो बीजेपी को काटने के लिए उनसे ज़्यादा खटर हिंदू बन गए अब बीजेपी विरोध करके दिखाए उनका क्या जो इस पूरी डिबेट में है न तयार हो गए हैं लोग और बहुत संभावना है कि बहुत जल्दी वो राष्ट्री पार्टी का दरजा पा जाएं बहुत जल्दी पूरी मेनेश्ट्री मीडिया ये दिखाने लगेगा और पूजी उनके पीछे से ये कहने लगे कि नहीं नहीं वाकई देश में बहुत हों कि हम लोग कहीं ऐसा तो नहीं कि कुछ चंद व्यक्तियों या किसी पार्टी या संगठन का विरोध करने लग जाएं इससे खत्रा नहीं टेलेगा हमें उस प्रविर्ति का विरोध करना है जिसकी वज़े से उस कुरसी पर जो भी बैठता है वो दलेत पिछड़ा आदि लिए कॉलिन कह रहे थे अभी कि न्याइपालिका अब क्या हुख उस पर बात की जाए बड़े बड़े जज़ बड़े बड़े वकील पता नहीं इसी देश में संभव है कि किसी तड़ी पार्क के आप वकील हो और फिर कुछ दिन बाद आप चीफ जेस्टिस अफ इंडिय इट सेपन उनली इंडिया और उसके बाद चार जज़ निकले थे प्रेस कॉंफरेंस किये थे कि लोग तंत खत्रे में हैं हम 20 साल बाद आने वाली पीडियों को क्या जवाब देंगे अगर आज ये प्रेस कॉंफरेंस नहीं किये उन्हीं में से कोई एक विक्ति जाकर राम मंदिर का फैसला सुनाया और अगले दिन राश सभा की सपत ले लिया कहां गई वो नेतिकता जिससे हम कभी-कभी उसके बीच से ऐसे सवर सुनाई देते हैं कि वो बहुत अच्छे लगने लगते हैं कि जुडिशिरी खतम नहीं होगी कुछ जज निकल के बाहर आएं और इस समय क्या हो रहा है और मतलब सोचे ने संस्थाओं को इतना कमजोर कर दिया गया है कि दिन रात टीवी पर बैठ कर दंगाई नफरती डिवेट करने वाला एंकर जिस दिन सरकारी प्रवक्ता से एक लाइन पूछ दे उसको बावाही मिलने लगती है कि देखो ये कितना अच्छा पत्रकार है हम यहाँ पहुँच गए है बाकी वो दिन रात इसी तरह कई वार ऐसा तो नहीं कि हम लोग शायद अपने को खुश रखने के लिए अपने को जो यहाँ बैठे हैं ठीक का प्रफसर सहाब ने की फाइल तो बनी है बनी हुई है उसमें नहीं पनने जुड़ेंगे कि आज की बैठक में क्या क्या बोला गया जी हाँ इस बैठक में यह सवाल पूछा जा रहा है कि आपकी नय पालिका पर हमें भरोसा कैसे हो बतावर दे ज़र रहे हैं और अलग-अलग समय में अलग-अलग लोग निशाने पर रहते हैं और वो लोग आज यह कह रहे हैं कि जुडीशरी में कोलीजियम सिस्टम नहीं खतम होना चाहिए कोलीजियम सिस्टम में कौन है वकील किसको जज़ बनाना यह सब कुछ नहीं और उसके कई हाई कोड से लेकर के सुप्रिम कोट के तमाम नैय अधिशों के सामने एक सवाल रख रहा हूं आपके जुडीशरी के लिए तो यह कहा गया कि कोई कोई मुल्जम छूट जाए वो चलेगा कोई अपराधी बर्य हो जाए वो चलेगा कोई निरपराध को सजाने मिलने चा अगर इस बात को जो नहीं समझते उन्हें इस मुल्क की जेलों में जाकर देख लेना चाहिए कौन जेल में कैद है हम भले इस से हिम्मत दे रहे हैं अपने को ऐस आज की बैठक में कि किस किस को कैद करोगे कौन एक बात और कह रहते कि कुछ अच्छे जज़ भी वहां बैठे है इस मुल्क में मेरा मानना है कि 80% लोगं अच्छे हैं मगर वो चुप है वो अच्छे परिवार के पिता अपोत्र भाई बहन बने बैठे बहुत अच्छे लोग हैं मेरे विश्वद्याले में बहुत वो अच्छे लोग कहां खड़े मेरा यह सवाल है अगर आप अपने विश्व देले को नहीं बचा पाए तो आप अच्छे किसके लिए तो वो जज अच्छे किसके लिए वो समाज अच्छा किसके लिए वो सारे खामोश लोग हैं और होता यही है मैं फिर से कह रहा हूं इस से लिए खड़े होते हैं और बार बार मिलते हैं और बार बार यह कारिकम करने की जरूत है ताकि हम खुद को एक हिम्मत दे सकें कि जब सब खामोश हो रहे हैं जब मुल्क के हुकमरा कहते हैं जुको और लोग रेंगने लगें उस वक्त हम एक दूसरे से हिम्मत लेने आते कि नहीं सारे लोग रिंग नहीं रहें कुछ लोग हकुक की बात कर रहें और जो जेल में हैं इस बात को इस मुल्क के निजाम को सामने दिल्ली में खड़े होकर हम यह कहते हैं कि जेल में जीन होना चाहिए वो कुर्सियों पर हैं और मैं इस बात को ये कहते हुए कि इन सारे लोगों को बरी किया जाना चाहिए और कोलिन एक बात कह रहे थे मैं वही सोच रहा हूँ वो तो पड़े लिखे समझदार वकील है वो कह रहे थे कि बहुत डर लग रहा है मैं तो बार-बार कहता हूँ इंद्रा गांधी आज होती तो पश्टाती कि हमने गोशित इमर्जिंसी क्यों लगा दी इस देश में सब कुछ अच्छे से चलते रहने के बाद भी हम दमन करने में कामयाब हो सकते हैं कोलिन कह रहे थे कि अब इस मुल्क में सम्विधान सम्मत बातें करना भी खतरे से खाली नहीं है बिल्कुल ठीक बात है और पुर्वानन ने जो इस देश के ग्री मंतरी और प्रधान मंतरी के बयान का जिकर किया कि हमें हर तरह के नकसलियों को खत्म करना है असल में उनकी मंचा है कि हर सवाल पूछने वाले को खत्म किया जाए मगर हम ये सवाल पूछते रहेंगे कि हम इनके साथ खड़े हैं और इस देश के आम आवाम और मैं बिल्कुल सहमत हूँ कि इस मुल्क के आम आवाम को इस बात को समझाने की जरूत है कि जो जेल में है वो बुरे नहीं वो आपके लिए लड़ रहे हैं क्योंकि कल जो जेल में थे वो आज हमारे नायक है कल जिनको जेल में डाला गया जिनको फांसी पे लटकाया गया वो आज हमारे नायक है और जो माफी मांगते थे उनको लाग कोशिश कर लो माफी माँगने वाले कभी नायक नहीं बन पाएंगे आज आपकी सत्ता है आप किसी को भी नायक बना लो मगर जो हमारे हिस्से के लड़ाई लड़ रहे हैं हम उनके लिए बोलने आए हैं और उससे बड़ी बात हम अपने लिए बोलने आए हैं और हम चाहते हैं कि इन सब ही बंदियों को तत्काल रहा किया जाए ताकि ये मुल्क और इसके आईन को बजाया जा सके ये ही वो दो लब्स है जो बोलने के बाद कहा ये जा रहा है कि आप दंगा भड़काना चाहते हैं और आपको जेल में रखा जाएगा और सामने भगत सिंग की तस्वीर लगी है मुझे पता नहीं हलांकि उस वक्त के हुक्मरानों के लिए भगत सिंग चुबते थे जेल में थे आज होते तो जाने और क्या होता आखरी पत्र लिखते हुए उन्होंने एक उमीद की थी कि ये जो शहादत मैं देना चाहता हूँ ये इसलिए कि मेरे लहू का एक एक कत्रा इंकलाब लाएगा पता नहीं वो इस बात को बहुत दूर तक नहीं जानते रहे होंगे कि आजादी का अमरित महुद्सफ वो जब मुल्क मनाएगा वो समय इंकलाब शब्द भी जेल में जाने के लिए काफी होगा हम इस दोर में हैं और प्रफसर साई बाबा या इस तरह के जितने भी लोग हैं प्रफसर साई बाबा को इस समय अपनी कख्षाओं में होना चाहिए था अपने विद्यार्थियों के साथ होना चाहिए था अपने शोध को किताब को किसी लेख को लिखते हुए इस मुल्क की बहतरी के लिए कुछ बतौर प्रफसर कुछ अपना योगदान देने का जो मौका सौपा गया था उसे निभाते हो मगर आज वो सलाखों के पीछे है प्रफसर हैनी बाबो अपनी कख्छाओं के विद्यारतियों के बेहत प्रियत जनांदोलनों के आवाज थे और चाये वो रोश्टर आंदोलन हो या विश्वद्यालियों में रिजर्वेशन की लड़ाई हो उसमें भी बहुत मुखा रोकर के आगे खड़े होते थे और आज उन तमाम जगहों से हटा कर जेल में बंद कर दिये गए हैं मुझे लगता है कि नीजी तोर पर इन लोगों का नुकसान तो है उमर खालित के जेल में होने का तमाम शुधारतियों के सामाजी कारिकरताओं के जेल में होने का उनका और उनके परिवार के लिए बेहत अफसोस जनक हलात तो है ये वही समझते हैं कि उनके घर में लोग कैसे इस बात को कबूल कर रहे होंगे ये हर दिन कैसे उन पे क्या-क्या जुल्म उसितम अहसास होता होगा जब ये जिन पे घुजरती है वो ज्यादा बहतर समझते हैं मगर ये नीजी नुकसान से ज्यादा मैं बतौर समाज का बतौर राश्ट का नुकसान देख रहा हूँ वो जिन्हें प्रोफेसर, डॉक्टर, इंजिनियर होना चाहिए, वकील होना चाहिए, कैमपस में अपने मुल्क की बेहतरी के लिए डिवेट करता हुआ होना चाहिए, वो सलाकों के पीछे हैं और बहुत से ऐसे लोग जिने सलाकों के पीछे होना चाहिए वो इस मुल्क के हुकमरा बने बैठे है विडमना यही है और अभी जब हम यहाँ बात कर रहे है उत्तरप्रदेश के एक निता है आजम खान वो भी खान है आजम नाम है उनका तो वो हेट स्पीच के मामले में अब जेल जाने के लिए आज उनको सजा सुनाई जा रही है कि उन्होंने चुनावी भाशन में हेट स्पीच की और MPML कोट ने उन्हें सजा सुनानी की आज ही तारीख दिये और बहुत सारे MPML ले प्रमोशन पा रहे हैं ताकि अगली बार और जादा हेट स्पीच दें नए स्लोगन ले आएं देश के गदारों वाला स्लोगन पुरा ना हो गया गोली मारो जूता मारो अब इससे बात नहीं बन रहे हैं सामान खरिदवाने की मनाही जो कर रहे हैं कि मुसल्मानों से इस मुल्क में सामान मत खरिदो इससे भी बहुत कुछ नहीं बात बनी तो प्रमोशन मिल रहा है उनको की और कोई नया स्लोगन आप रेज करो ताकि वो 30 सेकंड की रिल्स से ले करके वाटसेप पर गाउं गाउं तक वो जो जहरील नफरत के हम लोग यहां पर इकठा हुए हैं और अभी प्रफसर सरोजगिरी ने और इसके पहले कोलिंग अंजल्विस ने बहुत तफसील से इस पूरे मुकदमे के बारीकियों को हमारे बीच में रखा प्रिष्ट भूमी को रखा प्रफसर सरोजगिरी तो अभी एक बात कह रहे थी कि ऐसा नहीं है कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि इस समय सरकार बीजेपी के है इसी का विरोध कर लो देश बच जाएगा गोया इसके पहले बचा रहा हो तो इनकी चिंता थी कि अगर यह नहीं होंगे तो कौन होगा नेने लोग तयार हो रहे हैं सर